सिरी गणे साई नमे जै मातादी जै लजमी माता सभी प्यारे देश वासियों को दीपावली 2022 की हारदिक सुबकाम नाएं दीपावली 2022 बिहद ही खास रहने वाली है और अच्छे संयोग भी बन रहे हैं लेकिन दीपावली गोगरधन पूजा लच्मी पूजा पर सूरे ग्रहन का साया भी रहनी वाला है सूता काल कब तक रहेगा तता सूरे ग्रहन कब से कब तक रहेगा संपूर्ण जारंगारी वीडियो में मिलने वाली है इस साल का दूसरा सूरे ग्रेहन 25 अक्टुम्बर को लगेगा हालांकि ये हमारे देश में दिखाई देने वाला पहला सूरे ग्रेहन है और दीपावली के तेवार पर भी इसका साया रहेगा ग्रेहन लगा हुआ सूरे अस्त हो जाएगा सैयोग है कि इस बार दीपावली की रात से ही सूरे ग्रेहन सू तक आरंब हो जाएगा जियो तीसा चार्री के द्वारा बताया है कि दीपावली इस साल 24 अक्टुम्बर को मनाई जाएगी सूर्य ग्रेहन हमेशा अमवस्य तिति को लगता है और देपावली भी अमवस्य तिति पर होती है अब की बार ऐसा सैयोग बना है कि देपावली की रात से ही सूर्य ग्रेहन का सू तक आरम हो जाएगा इस बार सूर्य ग्रेहन करीब 4 गंटे 3 मिनट का होगा और इस ग्रेहन का मौक्ष भारत में नहीं देखा जा सकेगा क्योंकि सूर्य ग्रेहन सपाम्त होने से पहले ही सूर्यास्त हो जाएगा अब सभी भक्तकणों को बता दें कि जो सूर्य ग्रेहन का समय है वो 25 अक्टूमबर को दो पहर 2 बज कर 32 मिनट से और 6 बज कर 32 मिनट साम तक रहने वाला है ग्रेहन की कुल अवदी 4 गंटे और 3 मिनट है वहीं अब सभी भक्तों के मन में संसे है कि लच्मी पूजन कब करें तो इस वर्ष 24 अक्टूमबर को लच्मी पूजन का सबसे सर्वस्रेष्ट और सुम मवरत साम 6 बज कर 33 मिनट से और रातरी 8 बज कर 17 मिनट तक रहने वाला है यह हिंदू पंचांग के अनुसार जो 30 आचार्यों के अनुसार बताया गया है सबसे सर्वस्रेष्ट और सुम मवरत यही है साम 6 बज कर 35 मिनट से और रातरी 8 बज कर 17 मिनट तक आप लच्मी पूजन कर सकते हो अगर आपने सच्चे मन से लच्मी पूजा कर रहे हो तो कॉमेंट बॉक्स में जै माता दी जै लच्मी माता आविस्ये लिखें पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सबस्क्राइब आविस्ये करके जाएं कॉमेंट बॉक्स खाले ने छोडें